नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से हमारे चैनल Johar jharkhand tech में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि आपको पता है फ्रेंड्स कि पूरे झारखंड के जो छात्र हैं जो कि झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी Jtet 2021 का इंतज़ार कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं, वे आंदोलन करना स्टार्ट कर दिए हैं और छोटे-छोटे संगठन बना के सभी ज़िलों में, झारखंड में 24 ज़िले आते हैं तो चौबीसों ज़िलों में ये आंदोलन धीरे-धीरे उठना स्टार्ट हो गया है। ये दोस्तों रांची ज़िला से शुरुआत होकर बहरागोड़ा, बोकारो, बोकारो से लेकर हजारीबाग तक पहुंच गई है। और आप सभी छात्रों को जो भी अलग ये सब के अलावा अलग ज़िले से आते हैं, मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप लोग भी अपने एरिया से अपने ये JTET की जो मांग है इसको उठाएं, अपने विधायकों को ज्ञापन पत्र दें और आंदोलन का हिस्सा लें, आंदोलन में हिस्सा लें और अधिक से अधिक लोग संगठन से जुड़ें। एक संगठन बनाई गई दोस्तों जिसका नाम है प्रशिक्षित शिक्षक संघ झारखंड, उसमें आप टेलीग्राम का ग्रुप है उसमें ज्वाइन कर सकते हैं। आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी कि क्या-क्या हो रहा है, कौन जगह पे आ, कौन सा आंदोलन स्टार्ट हो रहा है, कहाँ पर आ, किस विधायकों को ज्ञापन सौंपना है। तो जितने भी छात्र जो भी आ, जो भी छात्र चाहते हैं कि JTET का आयोजन हो, वो इस आ, ग्रुप पे जुड़े, यानी टेलीग्राम का जो ग्रुप बना हुआ है इस पे जुड़े, प्रशिक्षित शिक्षक संघ में जुड़ें और, और JTET को कराने का प्रयास करें। नहीं तो दोस्तों अगर JTET का आयोजन नहीं होता है तो मैं बताऊं आपके साथ क्या होने वाला है। मान लीजिए आपका एज अभी 25 साल हुआ है तो समझो कि कम से कम 10-12 साल बाद ही आपका फिर से नया वैकेंसी आएगा। यानी अगर JTET, JTET पास वालों का अभी बहाली हो जाता है एक बार तो JTET का आयोजन तो होगा, लेकिन बहाली कम से कम 7-8 साल, 10 साल या 12 साल भी लग सकता है। तो इस बात को समझो, अपने करियर को अगर बनाना चाहते हो तो JTET का आयोजन करवाने के लिए सभी भाग ले, सभी एक दूसरे का सहायता करें, वरना क्या होगा आपका हाल ये आप समझ सकते हो। मैं जानता हूँ बहुत सारे छात्र ctet पास हैं, वे लोग चाहते हैं कि ctet को मान्यता दिया। अगर ctet को मान्यता ही देना रहता तो JTET करवाने का कोई ज़रूरत ही नहीं था। और दोस्तों अगर झारखंड सरकार देती भी है तो इसको सेकेंड ऑप्शन में रखो, because of कि अगर ये, क्योंकि ये पूरे झारखंड सरकार के ऊपर डिपेंड है कि झारखंड सरकार इसे लागू करेगी या नहीं। इसलिए आप लोग JTET का मांग जोर शोरों से करें। सभी जितने भी झारखंड में 24 जिले हैं, सभी जो जिलों के सभी छात्र संगठन से जुड़े और अपने अपने छोटे छोटे संगठन बना के, ग्रुप बना के अपने विधायकों को, अपने जिला के विधायकों को आ, ज्ञापन पत्र सौंपने का काम करेंगे। मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे ज़िले पे ज्ञापन सौंपना सौंपना शुरू हो गया है, देना शुरू हो गया है, लेकिन बहुत सारे ज़िले हैं अभी भी झारखंड में कि वहां से कुछ कदम नहीं उठाए जा रहे हैं। तो अगर आप दूसरे ज़िले के अंतर्गत आते हो, यानी बोकारो, हजारीबाग, पश्चिमी सिंहभूम, बहरागोड़ा, ये सब छोड़ के अगर दूसरे ज़िले के अंतर्गत आते हैं तो आप वहाँ के स्टूडेंट हो, डीएलएड और बीएड करके बैठे हो, Jtet के इंतजार में बैठे हो, तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग आंदोलन में भाग लें और अपने विधायकों को अपना ज्ञापन पत्र सौंपे और कहें कि JTET का आयोजन करना है, अपने ज्ञापन पत्र सौंपे और अपना डिमांड पूरा करवाने का कोशिश करें। क्योंकि अगर JTET का आयोजन 2021 में नहीं होता है तो फ्रेंड्स आप लोग हमेशा हमेशा के लिए सिर्फ डीएलएड के डिग्री या बीएड के डिग्री लेके बैठ जाओगे और आप लोगों का लाइफ में आ, कभी खुशहाली नहीं आएगा, क्योंकि जब तक नेक्स्ट बहाली आएगी तब तक आपका उम्र पार हो जाएगा। मेरे कहने का मतलब आप लोग समझ रहे होंगे, आपका जो उम्र है उम्र ख़त्म हो जाएगा और आप लोगों का जो है जॉब के बारे में जो सोच रहे हैं कि हम लोगों का जॉब होगा, JTET पास होंगे तो हम लोगों का बहाली होगा, तो ये सब आप आ, सोच के देखिएगा कि जब तक बहाली निकलेगा नेक्स्ट बहाली तब तक आपका उम्र की सीमा क्या होगा। और उम्र का सीमा तो छोड़िए, आपको पढ़ने का भी नहीं मन करेगा। तो मुझे आशा आशा है दोस्तों कि मेरी जो बातें हैं आपको समझ में आ गई होंगी और आप इस वीडियो को अधिक से अधिक फॉरवर्ड करें, अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं। जो भी JTET का इंतजार कर रहे हैं, जो भी चाहते हैं, जो भी फ्रेंड्स चाहते हैं कि डीएलएड और बीएड करके बैठे हैं, जो भी चाहते हैं कि JTET का आयोजन हो, वो लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक फैलाएंगे। क्योंकि अगर डीएलएड और बीएड किए छात्रों का JTET का आयोजन नहीं होता है तो ये लोगों को शिक्षक बहाली में बैठने का मौका नहीं मिलेगा और शिक्षक बहाली वन टू फाइव में जो होगा और सिक्स टू एट में बहाली में आपको मौका नहीं मिला तो नेक्स्ट बहाली जो होगा दोस्तों कितना दिन बाद आएगा? नेक्स्ट बहाली कम से कम सात आठ साल या दस साल भी लग सकता है नेक्स्ट बहाली आने में। इसलिए फ्रेंड्स अभी मौका है, अभी मौका में चौका मार के अपना काम निकाल लो, वरना ऐसे ही बैठे रह जाओगे। क्योंकि 2016 से लेकर 2020 तक अभी तक JTET का एग्जाम नहीं हुआ है और ये एक जेन्युइन मांग है, क्योंकि शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत JTET का आयोजन प्रत्येक वर्ष होना चाहिए, जो कि अभी तक नहीं हुआ है। और दोस्तों आप लोगों को इस मांग को पूरा करवाने के लिए आपको जोर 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 से लग जाना होगा, पूरे जोर से लग जाना होगा। आपको अपने विधायकों को ज्ञापन पत्र सौंपना होगा, साथ ही साथ आपको छोटे छोटे संगठन बना के मिलजुल कर काम करना होगा। और धीरे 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 जब सभी जिले के लोग, सभी जिले के छात्र इस बात को जान जाएंगे और इस विषय में चर्चा करेंगे और आंदोलन करेंगे तो ये एक बड़ा सा रूप लेगा और आप लोगों का डिमांड पूरा होगा और JTET 2021 में होगा। याद रखिएगा दोस्तों, JTET का अगर आयोजन नहीं हुआ तो आपका सात आठ साल दस साल भी लग जाएगा नेक्स्ट बहाली आने में। यानी दोस्तों अगर आप JTET पास नहीं करते हैं, JTET का आयोजन नहीं होता है तो आप शिक्षक बहाली में भाग नहीं ले सकते हैं और आपका जीवन अंधकारमय हो जाएगा, आपका उम्र भी पार हो जाएगा, पढ़ने का भी मन नहीं करेगा। तो आशा करता हूं दोस्तों कि आपको मेरी बातें समझ में आ गई होंगी। अधिक से अधिक लोग इस वीडियो को शेयर करें साथ ही साथ जो ग्रुप बना है टेलीग्राम में प्रशिक्षित शिक्षक संघ, उस पर जुड़ जाएं, सभी सभी जाके जुड़ जाएंगे। और जुड़ने के बाद दोस्तों आपको लगातार इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी कि किस जिले में क्या आंदोलन हो रहा है और आपके एरिया में भी कुछ भी ऐसा ज्ञापन सौंपा जा रहा है या आंदोलन हो रहा है, वहां पर आप सेंड करेंगे अपनी फोटोज, वीडियोज या कुछ भी आप बातें शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आप सबको समझ में आ गया होगा मेरा बात। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। इसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज मैं हमेशा आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, Johar झारखंड।